यूपी के हाथरस ज़िले में जो कथित रूप से ये मामला सामने आया है, जो पूरे दुनिया में है, मैं पूरे मामला को नहीं बताना चाहूँगी क्योंकि आप सब उससे परिचित हैं। बच्चा बच्चा के मुंह में हर जगह पर ये मामला छाया हुआ है और अब उसको लेकर के जिस तरह की चर्चा पूरे देश में फैल गई है, कई तरह के गुट इसमें भी बन गए हैं और लोग इस केस को सही और गलत में पेश कर रहे हैं।
हम हैं देश के एकमात्र ग्रामीण नारीवादी न्यूज़ चैनल। हमारा समर्थन करें, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, खबरें लाइक करें और वेबसाइट पर सदस्य बनें।
नमस्कार दोस्तों, मैं कविता बुंदेलखंडी एक बार फिर हाजिर हूँ आपके सवालों के जवाब देने के लिए। जब से कृषि विधेयक बिल पास हुआ है, उसको लेकर के देश में कितने सारे किसान हैं, अलग अलग राज्यों से, अलग अलग ज़िलों से, गांव से इस बिल के विरोध में सब लोग उतरे। सब ने सरकार से कहा कि ये जो कृषि विधेयक बिल है ये किसानों के हित में नहीं है, हम इसको स्वीकार नहीं करेंगे। और इसको लेकर के आंदोलन हुए, धरना प्रदर्शन हुआ, लोगों ने सरकार के विरोध में नारे भी लगाए और कानून को वापस करने के लिए लोगों ने मांग भी किया है। तो कई तरह की चीज़ें देश में चल रही थी और उसको ले कर के एक दिन के लिए भारत बंद भी हुआ था और ये आंदोलन जैसे तेज़ी पकड़ने की ओर था, वैसे ही यूपी के हाथरस ज़िले में जो कथित रूप से ये मामला सामने आया है, जो पूरे दुनिया में है, मैं पूरे मामला को नहीं बताना चाहूँगी क्योंकि आप सब उससे परिचित हैं। बच्चा बच्चा के मुंह में हर जगह पर ये मामला छाया हुआ है और अब उसको लेकर के जिस तरह की चर्चा पूरे देश में फैल गई है, कई तरह के गुट इसमें भी बन गए हैं और लोग इस केस को सही और गलत में पेश कर रहे हैं। अब इस तरह की स्थिति जो देश में पैदा हो गई है, इसको लेकर के जब भी मैं आसपास के लोगों के बीच में बैठती हूँ, चर्चा करती हूँ या जब फ़ोन में बात होती तो सब लोग यही बोलते हैं कि मानसिक स्थिति अब बिगड़ने वाली है, पता नहीं कि देश में क्या होने वाला है। सबको अपने बच्चों के प्रति, अपने पड़ोसियों के प्रति, अपने प्रति टेंशन है क्योंकि ये जो दिमाग में वही वही चीज़ें चल रही हैं। और शुरू में जैसे मैं आपसे बोल भी रही थी कि आजकल सोशल मीडिया बिल्कुल भी देखने का मन नहीं करता है। तो बस मैं चाहती हूँ कि अगर आप भी ऐसे सोच रहे हैं या आप भी ऐसे फीलिंग कर रहे हैं या आपका दिमाग भी अगर इस तरह से टेंशन में है तो आप अपनी बात को मेरे साथ में शेयर कर सकते हैं।
तो दोस्तों बहुत बड़ी ये चर्चा रही है क्योंकि मैं इतनी ज़्यादा बिजी थी और मैं पहले जो 3 विधेयक बिल पास हुआ वो उसको लेकर के हमने रिपोर्टिंग करी, फिर मैं हाथरस चली गई, फिर वहाँ से आने के बाद मैं बिजी रही। तो हाँ, ज़रूर से आप सबसे बातचीत करने का इतना मौका नहीं मिला है और मैं कोशिश करूँगी कि मैं नियमित रूप में अब आपके सवालों का जवाब दूँ। तो अब मैं आपके सवालों को पढ़ती हूँ और देती हूँ उनके जवाब। कवरेज हमने किया है, राठ की एक महिला थी जिनको डिलीवरी होनी थी और वो वहाँ के सरकारी हॉस्पिटल में गई, लेकिन वहाँ के डॉक्टरों ने बोला कि यहाँ पर डिलीवरी नहीं होगी, आप और कहीं ले जाइए। परिवार को लगा कि महोबा पास में पड़ेगा तो वो लोग महोबा लाना चाहते थे, लेकिन हालत इतनी ज़्यादा गंभीर थी महिला की कि वैसे प्राइवेट साधन में नहीं आ सकते थे। उन्होंने एम्बुलेंस के लिए फ़ोन किया, लेकिन एम्बुलेंस उनको नहीं मिली, फ़ोन भी नहीं लगा। और जो राठ के सरकारी अस्पताल के जो डॉक्टर थे उन्होंने एम्बुलेंस की व्यवस्था भी नहीं कराई। मजबूरन में उस महिला के परिवार वालों ने रोडवेज बस में फिर उसको लाए। हालांकि रास्ते में महिला को मतलब इतना तेज़ का दर्द हुआ कि रास्ते में ही बस के अंदर उसकी डिलीवरी हो गई और बाद में उसको महोबा के सरकारी हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। इस स्टोरी को हमने किया और हमने अपने चैनल में पब्लिश किया तो लोगों ने बहुत ही ज़्यादा निंदा की है और बहुत सारे इसके सवाल आए हैं। मैं कुछ सवालों को पढ़ना चाहती हूँ। जिन्होंने सवाल भेजा है, जिनका नाम है ओम प्रकाश शुक्ला, ये लिखते हैं कि ये तो डाक्टर की लापरवाही है या एम्बुलेंस में किसी की भी कमी हो, सरकार को तुरंत में कड़ी से कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। ओम प्रकाश जी, सच में जिस तरह की ये असुविधा पैदा हो रही है सरकार की सुविधाओं में, खासकर मैंने भी देखा है कि एम्बुलेंस तो बहुत कम लोगों को मिल पाती है, खासकर जो गरीब हैं, जो ग्रामीण हैं, उनको तो कभी भी एम्बुलेंस की सुविधा नहीं मिलती और ये जो फ़ोन नंबर दिए हुए हैं तो कभी लगते भी नहीं हैं। बहुत सारी ऐसी घटनाओं को हमने रिपोर्ट किया है जहां पर एम्बुलेंस न मिलने के कारण लोग समय से हॉस्पिटल में नहीं पहुंच पाते हैं, जिसके वजह से रास्ते में ही लोग दम तोड़ देते हैं। डिलीवरी की बहुत सारी ऐसी घटनाएं हुई हैं कि रास्ते में डिलीवरी हो गई हैं, जच्चा बच्चा तक की मौतें हो गई हैं, लोगों ने विरोध किया है, लेकिन इसमें ज़्यादा ठोस कार्रवाई कभी नहीं होती है। वैसे ही राठ वाले केस में भी हुआ है। मैं उम्मीद करती हूँ कि सरकार और स्वास्थ्य विभाग ये टूटी फूटी जो स्वास्थ्य की सुविधा है इसको जल्द से जल्द ठीक कराए और ऐसे मामलों में जो भी दोषी है उसके खिलाफ में कार्रवाई ज़रूर से की जाए। एक और स्टोरी जो हमने की कि पिता की संपत्ति में अब बेटियों को अधिकार मिलेगा, अब उसकी जायदाद का आधा हिस्सादार लड़कियां भी होंगी। अब इस खबर को बहुत लोगों ने पसंद किया है, बहुत सारी इस खबर में लोगों ने नाराज़गी भी पैदा किया है, बोला है और कुछ लोग खुश भी हैं। मैं कुछ सवाल को पढ़ना चाहती हूँ, फिर आगे इस पर मैं चर्चा करती हूँ। तो दीपू नाम के व्यक्ति हैं, लिखते हैं कि यह फैसला कहीं ना कहीं रिलेशन को इफ़ेक्ट करेगा। तो देखिए, इस तरह के बहुत सारे सवाल आए हैं। और जब हम स्टोरी भी कर रहे थे, चूँकि यूपी में ये फैसला अभी आया है और एमपी में पिता की संपत्ति पर लड़कियों का अधिकार तो पहले से ही था। तो जब हम एमपी में भी बात कर रहे थे, हम औरतों से खास करके जानना चाह रहे थे कि वो इस पर क्या कहना चाहती है, तो जिसमें से कुछ इंटरव्यू ऐसे भी हमको मिले हैं कि ये सब कुछ जानते हुए एमपी में कि उनको अधिकार है, वो अपने पिता की संपत्ति में अधिकार ले सकते हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि हम नहीं लेना चाहते हैं, नहीं तो हमारा रिश्ता भाई से ख़राब हो जाएगा, भाई हमसे नाराज़ हो जाएगा। मैं ये सोच रही हूँ कि सिर्फ महिलाओं की, बहनों की, बेटियों की ही जिम्मेदारी क्यों होती है कि वो सारे रिश्तों को बनाए रखें, रिश्ता ख़राब होने की चिंता इन्हीं बस को क्यों रहती है, क्यों इसमें आगे बढ़ कर के भाई क्यों नहीं आते? अगर बेटी इस तरह से कहती है तो भाई की भी जिम्मेदारी बनती है कि रिश्ता नहीं ख़राब होगा, काहे चिंता करती हो, तुम लो ना ये हिस्सा, ये हिस्सा तुम्हारा है और मैं नहीं लूँगा, तुम्हारा हिस्सा ये रखा है, तुम लो चाहे बेचो, रहो चाहे ना रहो। अगर इस तरह की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी तो शायद औरतों को भी कहीं ना कहीं हिम्मत और मिलेगी। वो अंदर से तो चाहती हैं कि वो हिस्सा ले लें। अरे भैया, जायदाद कौन नहीं लेना चाहता है, चाहे जिसके पास जितना भरा हो सब कोई लेना चाहता है। तो जो रिलेशन वाली बात को है दोस्तों, इसको हमें समझने की और समझाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और इस तरह की जो आप भी लिखे हो कि रिश्ते में इफ़ेक्ट डालेगा, इसी चीज़ को तो बदलना है ना। चित्रकूट जिला के मानिकपुर ब्लॉक के गेटा के पुरवा में 3 साल से पोषाहार का वितरण नहीं हो रहा था और वहाँ की समस्या हमारे पास में आई थी।
वहाँ की मीडिया भी उन लोगों की कवरेज नहीं कर रही थी। जब हमारी रिपोर्टर वहाँ पर जा कर के लाइव करी और ये स्टोरी जब सोशल मीडिया पर आई तो इसकी जम करके चर्चा हुई और लोगों ने इस स्टोरी को बहुत पसंद किया है। मैं कुछ सवाल को पढ़ना चाहती हूँ। कुमार कमलेश जी लिखते हैं, हेलो मैडम जी, आपसे विनती है कि हमारी समस्या देखी जाए। ये घटना लौढ़िया माफी थाना रायपुरा की है। हमारे मोबाइल नंबर पर 2 मोबाइल नंबर दिए गए हैं, मैं पढ़ती नहीं हूँ, कृपया आप हमसे संपर्क करिए। कुमार कमलेश जी, कम से कम आप अपनी समस्या तो यहाँ लिख देते, 2 लाइन अगर लिख देते तो मेरे समझ में आ जाती। खैर, गांव के नाम से हम ऐसे गेस नहीं कर सकते हैं कि क्या समस्या है। अगर आप गोपनीय तौर पर अपनी समस्या को बताना चाहते हैं तो एक चिट्ठी लिख करके हमारा जो यूट्यूब चैनल में पता होगा, आप ऑफिस के पते पर आप डिस्पैच कर दीजिए तो हम आ सकते हैं आपकी स्टोरी करने के लिए। एक खबर और दोस्तों ने जो महोबा ज़िले की है, जो बहुत चर्चित में थी कि एक पिता अपने 2 बेटों को मौत के घाट उतार दिया था। इस खबर में बहुत ज़्यादा निंदा हुई है। मैं इसके कुछ सवाल पढ़ना चाहती हूँ। सवाल भेजने वाले हैं प्रीतम सिंह। ये लिखते हैं कि उसे भी मार डालो, इसके आगे गाली है, मैं नहीं पढ़ूंगी। को इस समाज में उसे जीने का कोई हक नहीं है। कैसा समय रहा होगा जब बच्चों की जान निकल रही होगी और उसका बाप हैवान गला दबा रहा होगा। फिर गाली है, जब जान से ही मारनी थी तो पैदा क्यों किया है। प्रीतम जी, मैं आपकी भावनाओं को समझ सकती हूँ। बहुत ज़्यादा इस समय लोगों के अंदर गुस्सा, किसी की जान ले लेना, अपवाद पैदा हो रहे हैं। मतलब कोई समझ में नहीं आ रहा है कि इस देश में हो क्या रहा है। मैं इसमें इतना ही कहना चाहती हूँ कि जब भी घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, आप अपने फैमिली से दूर हो जाइए, लंबी सांस लीजिए, पानी पीजिए। जब आपका गुस्सा शांत हो तभी आप घर आइए। मैं मौत के बदले किसी दूसरे को मार डालो, फांसी की सज़ा दो, मैं इसके पक्ष में नहीं हूँ। हाँ, ये ज़रूर मैं कहना चाहूँगी कि कानूनी कार्रवाई कड़ी से कड़ी होनी चाहिए। दोस्तों, एक बड़ी स्टोरी हमने की थी जो मानिकपुर के इलाके से थी, पाठा इलाके से, कि जो वहाँ के आदिवासी हैं वो किस तरह से इस समय भूखमरी के कगार में हैं, क्योंकि ट्रेनें बंद हैं, वो लोग लकड़ी बेचने के लिए 6 महीने से नहीं जा पा रहे हैं। और इस स्टोरी को लोगों ने पसंद किया। उसके जो सवाल आए हैं मैं पढ़ती हूँ।
दिनेश पांडे जी हैं, ये लिखते हैं कि मैडम मुझे Khabar Lahariya में काम करना है, मैं जनसंचार का विद्यार्थी हूँ, वर्तमान में महाराष्ट्र के वर्धा में महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में अध्ययन कर रहा हूँ, मुझे जल्दी सूचित करें। दिनेश जी, सवाल भेजने के लिए और ये पूछने के लिए कि आप Khabar Lahariya चैनल में काम करना चाहते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया बोलना चाहती हूँ। और मैं ये कहना चाहती हूँ कि Khabar Lahariya की ये पॉलिसी है कि हम महिलाओं के साथ में ही काम करते हैं, तो आपको Khabar Lahariya में काम तो हम नहीं दे सकते हैं, लेकिन आप हमारे चैनल के साथ में जुड़े रहिए। हमारे जो अलग अलग प्लेटफॉर्म हैं, फेसबुक, यूट्यूब, ट्विटर, इंस्टाग्राम, आप वहां पर जा कर के ज़मीनी स्तर के जो खबरें हैं, जो मुद्दे हैं, हमारे शो हैं, उनको आप ज़रूर से फॉलो करिए और पढ़िए। तो दोस्तों, ये वाला शो आप सबको कैसे लगा, आप ज़रूर से अपनी टिप्पणी, सुझाव और राय मुझे लिख करके भेजते रहिए। और हाँ, अगर आपने Khabar Lahariya चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी ही कर लीजिए, ताकि मेरा हर नया शो और मुझसे बातचीत करने का मौका भी तो मिलेगा, अपनी बात शेयर भी मेरे साथ में कर सकते हैं। तो आप अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे हर प्लेटफॉर्म में जा कर के मुझे फॉलो कर सकते हैं। अपनी समस्या, खबरें, जो भी आपके मन में चीज़ें हैं, आप मेरे साथ में शेयर करिए। तो इस बार के शो में बस इतना ही। अगले एपिसोड में मैं फिर मिलती हूँ आपके कुछ नए सवालों के जवाब देने के लिए। तो तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। अभी के लिए नमस्कार।
Khabar Lahariya, आपकी खबर, आपकी भाषा।